नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी आने वाले एक दो महीनों के अंदर Electric Scooter लेने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए मस्ट वॉच वीडियो है, तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखें। आज हम बात करेंगे top five upcoming electric scooter के बारे में और ये पांचों Electric Scooter एकदम कंफर्म Electric Scooter है, आने वाली है और जल्द से जल्द ये आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं पांचों ही Electric Scooter के बारे में। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मिलते रहें और हमारा भी एक लाख सब्सक्राइबर जल्दी से पूरा हो जाए। बात करते हैं फिफ्थ पोजीशन पर आने वाली Electric Scooter के बारे में जो कि हमें जल्द से जल्द देखने को मिल जाएगी, वो है एम्पियर की तरफ से एन एक्स जी। इस Electric Scooter का टेस्टिंग जोरों शोर से चल रहा है। अभी के टू के का इसका राइड चल रहा है जहां पे टेस्ट की जा रही है ये गाड़ी को। उसके बाद जल्दी ये Electric Scooter मार्च या अप्रैल मंथ में लॉन्च होने वाली है। I think April month में आपको ये गाड़ी सेल होते हुए भी दिख जाएगी। बात की जाए इस Electric Scooter के बारे में तो इसमें हमें 120 किलोमीटर का ऑलमोस्ट रेंज देखने को मिल जाएगा, लमसम है। 85 के एम पी एच का टॉप स्पीड देखने को मिल जाएगा, मिड माउंटेड मोटर देखने को मिल जाएगा और टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जैसा कि हमें एथर और ओला की गाड़ियों में देखने को मिल जाता है। लुक की बात की जाए तो लुक भी आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाएगी। लगभग आपको यह Electric Scooter एक्टिवा जैसी देखने को मिल जाएगी। प्राइसिंग की बात करें तो यह Electric Scooter का प्राइस एक लाख तीस हज़ार एक शोरूम प्राइस के साथ लॉन्च हो सकती है। फोर्थ पोजीशन की बात करें तो फोर्थ पोजीशन पे है टी वी एस की आई क्यू एस टी। यह Electric Scooter काफ़ी डिमांडेड Electric Scooter है। कुछ साल पहले इस Electric Scooter को देखा गया था, लेकिन अब यह Electric Scooter कुछ चेंजेस के साथ आ रही है और लिमिटेड एडिशन में आ रही है Electric Scooter. इस Electric Scooter में हमें 130 किलोमीटर का ऑलमोस्ट रेंज देखने को मिल जाएगा, 75 के एम पी एच का टॉप स्पीड देखने को मिल जाएगा, बी एल डी सी मोटर दिया गया है। लुक आपको सिमिलर टी वी एस आई क्यू जैसा ही देखने को मिलेगा। प्राइस की बात की जाए तो एक लाख चालीस हज़ार एक शोरूम प्राइस के साथ ये गाड़ी देखने को मिल जाएगी। फिर से एक बार बता दूँ आप लोगों को कि ये गाड़ी लिमिटेड एडिशन के साथ हमें देखने को मिलेंगी और कहीं-कहीं के शोरूमों में ये गाड़ी हमें देखने को भी मिली है। एक दो यूट्यूबर्स ने इसका वीडियो भी कर रखा है। थर्ड नंबर की Electric Scooter की बात करें तो थर्ड पोजीशन पे है एथर की तरफ से आने वाली रिस्टा, जो कि एक फैमिली सेगमेंट Electric Scooter है। एथर की तरफ से कोई भी electric scooter family segment electric scooter नहीं थी, लेकिन अब ये फैमिली सेगमेंट Electric Scooter आ रही है जिसमें हमें 120 किलोमीटर के ऑलमोस्ट रेंज देखने को मिल जाएगा। टॉप स्पीड फैमिली जैसा दिया गया है 80 के एम पी एच का। और सीट के मामले में बात की जाए तो एथर क्लेम करता है कि इसका जो सीट है अभी तक कोई भी स्कूटर इतना बड़ा सीट ऑफर नहीं करती, ना ही एक्टिवा करती है, ना ही ओला करती है और ना ही कोई भी स्कूटर कर पाती है। तो चलिए देखने वाली बात है कि जब आती है तो इस पर कितना बड़ा हमें सीट देखने को मिलेगा। और इसके सीट के होर्डिंग हमें बहुत सारे शहरों में भी देखने को मिल गए हैं। इस Electric Scooter का प्राइस की बात की जाए तो एक लाख तीस हज़ार के समथिंग ये लॉन्च हो सकती है एक शोरूम प्राइस के साथ। लुक की बात करें तो लुक आपको एकदम फैमिली सेगमेंट वाला लुक देखने को मिल जाएगा, जैसे कि टी वी एस आई क्यू हमें देखने को मिल जाती है, बजाज चेतक देखने को मिल जाती है, वैसा ही फैमिली सेगमेंट जैसा लुक इसमें भी हमें देखने को मिल जाएगा। इसके लॉन्चिंग का भी डेट अनाउंस हो चुका है, 6 अप्रैल को ये गाड़ी हमें लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। तो आप भी इस गाड़ी का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर सकते हैं। जल्दी इसका रिव्यू वीडियो, टेस्ट राइड और बहुत सारे इमेजिंग वीडियो इस गाड़ी के साथ आने वाले हैं।
अब बात करते हैं सेकंड पोजीशन पे आने वाले Electric Scooter के बारे में, जो कि है ओला एस वन एक्स, जिसका बुकिंग स्टार्ट हो चुका है। ये Electric Scooter ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है, बट अभी हमें देखने को रोड पे नहीं मिल रही है। इसका डिलीवरी हमें अप्रैल मंथ में देखने को मिल जाएगा। इसमें हमें तीन बैटरी का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, two kilowatt hour, three kilowatt hour और four kilowatt hour. Two kilowatt hour का प्राइस एटी थाउजेंड है, थ्री किलोवाट आवर का प्राइस नाइन्टी थाउजेंड है और फोर किलोवाट आवर का प्राइस एक लाख दस हज़ार रुपये है। गाड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और काफ़ी प्रीमियम होने वाली है। की के साथ आने वाली है। पहली ओला की Electric Scooter होगी जो कि हमें की के साथ देखने को मिल जाएगी। टू किलोवाट आवर में आपको ऑलमोस्ट 95 किलोमीटर का आईडीसी रेंज क्लेम करती है कंपनी, लेकिन हमें 70 टू 75 का रेंज देखने को मिल जाएगा। और फोर किलोवाट आवर की बात की जाए तो फोर किलोवाट आवर के मदद से ये गाड़ी एक सौ इक्यानवे किलोमीटर का आईडीसी रेंज क्लेम कर लेती है, बट रियल रेंज मुझे जहां तक लगता है कि ये गाड़ी 140 के ऑलमोस्ट दे देगी। और सारे ही चीज़ आपको ऑलमोस्ट ola s one x जितना ही देखने को मिल जाएगा। प्राइस के बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था, ये गाड़ी हमें अप्रैल में डिलीवर होते हुए दिख जाएगी। अगर आप ओला की गाड़ी लेने का सोच रहे हैं तो बिल्कुल ही सही टाइम है, अभी इस पे ऑफर भी चल रहा है और फेम टू सब्सिडी जाने वाला भी है। गाड़ियों का दाम बढ़ने वाला है, तो इकतीस मार्च से पहले ही आप Electric Scooter खरीदने का सोच रहे हैं तो खरीद लें। अब बात करते हैं फर्स्ट पोजीशन पे आने वाली Electric Scooter के बारे में। फर्स्ट पोजीशन पे है होंडा। होंडा के लेके आपने देखा होगा यूट्यूब पे हर दिनों कुछ खबरें आती रहती हैं कि होंडा Electric Scooter आज लेके आने वाला है, कल लेके आने वाला है, लेकिन वैसा कुछ नहीं है। अभी भी कंफर्म नहीं है कि कब ये Electric Scooter लेके आने वाला है, लेकिन अभी हाल ही में इन्होंने कुछ एक्सपो में अपनी electric scooter Honda E M one को शोकेस किया था और ए सी वन को शोकेस किया था, जिसमें से एक Electric Scooter इंडिया में कंफर्म है कि आने वाली है और ये Electric Scooter मई या जून में हमें देखने को मिल जाएंगी। इस Electric Scooter में हमें 120 किलोमीटर का रेंज देखने को मिल जाएगा। स्वैपेबल बैटरी होने वाला है, स्वैप के थ्रू भी आप बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। टॉप स्पीड की बात की जाए तो 90 का ऑलमोस्ट टॉप स्पीड भी आपको देखने को मिल जाएगा और गाड़ी में मिड ड्राइव मोटर का यूज किया जाएगा। गाड़ी प्रीमियम होने वाली है और होंडा की तरफ से आने वाली है, तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है क्योंकि इनके पास बहुत ही एक्सपीरियंस है। प्राइस की बात करें तो एक लाख तीस हज़ार का ऑलमोस्ट इसका प्राइस हो सकता है एक शोरूम, और बहुत ही जल्द हमें यह गाड़ी देखने को भी मिल जाएगी। चलिए यहीं पे करते हैं वीडियो को द एंड, क्योंकि पांचों ही Electric Scooter के बारे में मैंने बता दिया। इसके अलावा rivot nx 100 भी आने वाली है, लेकिन इसको लेके कोई कन्फर्मेशन नहीं है कि ये Electric Scooter कब हमें देखने को मिलेगी। सीईओ के मुताबिक जून में हमें ये Electric Scooter देखने को मिल जाएगी, बट देखते हैं चलिए कब तक देखने को मिल जाती है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आगे भी आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो मिलते रहें और हमारा भी एक लाख जल्दी से सब्सक्राइबर पूरा हो जाए। और अभी भी आपके मन में किसी प्रकार का क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, जिसका जवाब हम जरूर देंगे। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।